नमस्कार साथियों, जैसा कि आपने थंबनेल और टाइटल में देखा, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कार्बोहाइड्रेट के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। दोस्तों कार्बोहाइड्रेट का ये दूसरा पार्ट है। कल दोस्तों कार्बोहाइड्रेट का पार्ट वन कंप्लीट हो गया था। पार्ट वन में हमने जाना कि दोस्तों कार्बोहाइड्रेट में कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन किस अनुपात में होते हैं, कार्बोहाइड्रेट के प्रमुख स्रोत क्या-क्या है उनके बारे में जाना, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से कितनी एनर्जी मिलती है ये भी जाना। इसी के साथ साथ में दोस्तों प्रतिदिन एक सामान्य व्यक्ति को कितने कार्बोहाइड्रेट की आवश्यकता होती है ये भी हमने जाना। दोस्तों जो एथलीट होते हैं, जो खिलाड़ी होते हैं, उन्हें तुरंत ऊर्जा प्राप्त करने के लिए किसकी आवश्यकता होती है, इस प्रकार के दोस्तों हमने पार्ट वन में बहुत सारे क्वेश्चनों के बारे में जाना। दोस्तों ये पार्ट टू है, अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में लिए हुए सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट व सिलेक्टेड है। आप कोई सी भी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हो, आपके लिए ये वीडियो यूजफुल होने वाली है। गाइज वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक देखना, बिल्कुल आसान भाषा में समझाने वाला हूँ विवरण के साथ। दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच तक कल के वीडियो में कंप्लीट हो गए थे। आज की इस वीडियो में हम शुरुआत करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर छह से। आइए देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर छह क्या कहता है। आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर छह कहता है कार्बोहाइड्रेट की सबसे छोटी इकाई है। Option number A saccharide, option number B amino अम्ल, option number C neuron, option number D nephron. तो भैया आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए सेकेराइड। दोस्तों जो सेकेराइड होता है ये दोस्तों कार्बोहाइड्रेट की सबसे छोटी इकाई है। कार्बोहाइड्रेट की सबसे छोटी इकाई है, सबसे छोटी इकाई है। अगर दोस्तों हम बात करें एमिनो अम्ल के बारे में, तो दोस्तों जो एमिनो अम्ल होते हैं ये दोस्तों प्रोटीन की, जो प्रोटीन होती है आपकी, इस प्रोटीन की सबसे छोटी इकाई है। प्रोटीन की सबसे छोटी इकाई है। बात क्लियर है। कार्बोहाइड्रेट की सबसे छोटी इकाई क्या है दोस्तों? सेकेराइड। और प्रोटीन की सबसे छोटी इकाई क्या है दोस्तों? एमिनो अम्ल। जिस तरीके से मानव शरीर की सबसे छोटी इकाई दोस्तों कोशिका होती है, ठीक उसी ही प्रकार दोस्तों कार्बोहाइड्रेट की जो सबसे छोटी इकाई होती है दोस्तों वो होती है सेकेराइड। ठीक उसी प्रकार प्रोटीन की जो सबसे छोटी इकाई होती है दोस्तों वो होती है एमिनो अम्ल। अगर दोस्तों न्यूरॉन की बात करें तो दोस्तों न्यूरॉन मस्तिष्क की सबसे छोटी इकाई है, मस्तिष्क की सबसे छोटी इकाई है, सबसे छोटी इकाई है। बात आपको अच्छे से समझ में आ रही होगी। अगर दोस्तों मैं नेफ्रॉन की बात करूं तो दोस्तों नेफ्रॉन किडनी की, किडनी की सबसे छोटी इकाई है। एग्जाम में पूछी जाती है दोस्तों आपसे ये, किडनी की सबसे छोटी इकाई है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए दोस्तों कि आपका जो हृदय होता है, इस हृदय की सबसे छोटी इकाई कौन सी है, तो दोस्तों हृदय की सबसे छोटी इकाई होती है कार्डियक। कौन सी होती है दोस्तों? कार्डियक होती है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए दोस्तों कि आपके जो फेफड़े होते हैं, जो लंग्स होते हैं, इन फेफड़ों की सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है दोस्तों, तो भैया फेफड़ों की सबसे छोटी इकाई होती है वायु कूपिका। आशा करता हूं दोस्तों ये सभी क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। एक बार और रिवीजन करवा देता हूं दोस्तों। जिस तरीके से मानव शरीर की सबसे छोटी इकाई कोशिका होती है, ठीक उसी प्रकार दोस्तों कार्बोहाइड्रेट की सबसे छोटी इकाई सेकेराइड होती है, ठीक उसी प्रकार प्रोटीन की सबसे छोटी इकाई एमिनो अम्ल होती है, ठीक उसी प्रकार मस्तिष्क की सबसे छोटी इकाई न्यूरॉन होती है, किडनी की सबसे छोटी इकाई नेफ्रॉन होती है, हृदय की सबसे छोटी इकाई कार्डियक होती है, फेफड़ों की सबसे छोटी इकाई वायु कूपिका होती है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों, ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सात की। आइए देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सात क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर सात दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे ऐसे ऐसे क्वेश्चन मैं आपको करवाने वाला हूं कि आपको वास्तव में क्वेश्चन का मजा आ जाएगा। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सात क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर सात कहता है कि कार्बोहाइड्रेट का कार्य है, option number A nucleic acid का निर्माण करना, ऑप्शन नंबर बी है जंतुओं का बाह्य कंकाल का निर्माण करना, ऑप्शन नंबर सी पौधों में कोशिका भित्ति का निर्माण करना, ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी। तो भैया आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। कहने का मतलब दोस्तों ये तीनों ऑप्शन आपके सही है, तब जाकर तो ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर हुआ। दोस्तों कार्बोहाइड्रेट का जो मुख्य कार्य है वो दोस्तों है ऊर्जा प्रदान करना। वो क्या है दोस्तों? ऊर्जा प्रदान करना। बात क्लियर है। कार्बोहाइड्रेट का मुख्य कार्य क्या है दोस्तों? ऊर्जा प्रदान करना। इसके अलावा दोस्तों कार्बोहाइड्रेट क्या-क्या करता है देखिए दोस्तों, नंबर एक पर बात करते हैं न्यूक्लिक एसिड का निर्माण करना। दोस्तों न्यूक्लिक एसिड होता क्या है? तो ऐसे अम्ल जो दोस्तों केंद्रक में पाए जाते हैं उन्हें दोस्तों हम न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। न्यूक्लिक एसिड दोस्तों कौन-कौन से हैं? जैसे कि डीएनए, और आरएनए। डीएनए और आरएनए की फुल फॉर्म क्या है? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड और दोस्तों राइबोज न्यूक्लिक एसिड। ये दोनों दोस्तों केंद्रक में उपस्थित होते हैं और ये क्या है? ये एक प्रकार के न्यूक्लिक एसिड है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या पता लगा कि जो कार्बोहाइड्रेट होता है दोस्तों वो डीएनए और आरएनए के निर्माण में सहायक होता है। अर्थात हम कह सकते हैं दोस्तों कि जो कार्बोहाइड्रेट होता है ये न्यूक्लिक एसिड के निर्माण में सहायक होता है। क्या आपको पहली बात समझ में आई? अब दोस्तों दूसरी बात देखिए। दूसरी बात कहता है कि जंतुओं के बाह्य कंकाल का निर्माण कौन करता है दोस्तों? कार्बोहाइड्रेट करता है। बिल्कुल दोस्तों, जंतुओं का जो बाह्य कंकाल होता है, जैसे कि दोस्तों सींग हो गए, ये बाह्य कंकाल में आते हैं दोस्तों, खुर हो गए, बाल हो गए, ये दोस्तों सब किस में आते हैं? बाह्य कंकाल में आते हैं। दोस्तों सींग, खुर और जो बाल होते हैं इनके निर्माण में दोस्तों केराटिन प्रोटीन सहायक होती है। कौन सहायक होती है? केराटिन प्रोटीन सहायक होती है। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि बाह्य कंकाल का निर्माण कौन सी प्रोटीन करती है दोस्तों, तो भैया बाह्य कंकाल का निर्माण केराटिन प्रोटीन करती है। बात क्लियर। तो दोस्तों इस प्रोटीन के साथ साथ ही दोस्तों जो कार्बोहाइड्रेट होता है ये दोस्तों जंतुओं का जो बाह्य कंकाल होता है इसके निर्माण में भी सहायक होता है। आशा करता हूं दोस्तों ये दूसरी बात भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब दोस्तों तीसरी बात पर आते हैं हम कि पौधों में कोशिका भित्ति का निर्माण करता है दोस्तों कौन? कार्बोहाइड्रेट। किस तरीके से? सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों जो कोशिका भित्ति है, इस कोशिका भित्ति की खोज की थी दोस्तों रॉबर्ट हुक ने। किसने खोज, खोज की थी दोस्तों? रॉबर्ट हुक ने इस कोशिका भित्ति की खोज की थी। दोस्तों जो कोशिका भित्ति होती है इसका निर्माण होता है दोस्तों सेल्यूलोज से। किससे होता है दोस्तों? सेल्यूलोज से होता है। बात क्लियर है। सेल्यूलोज क्या है दोस्तों? सेल्यूलोज दोस्तों एक प्रकार की पॉलीसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट है। पॉलीसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट है। अर्थात हम कह सकते हैं दोस्तों कि जो कोशिका भित्ति होती है इस कोशिका भित्ति के निर्माण में कौन सहायक होता है? कार्बोहाइड्रेट सहायक होता है। आशा करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की। आइए देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ क्या कहता है। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए यार, लाइक कर दीजिए और आपके छोटे भाई के लिए एक प्यारा सा कमेंट जरूर कर देना भैया। क्वेश्चन नंबर आठ कहता है कि कार्बोहाइड्रेट की कमी से कौन सा रोग होता है? Option number A marasmus, option number B कार्य क्षमता घटना, ऑप्शन नंबर सी यकृत व नाड़ी का धीमा चलना और ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों उपरोक्त सभी। तो भैया आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। देखिए दोस्तों किस प्रकार ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी होगा।
सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों मेरस्मस के बारे में। तो दोस्तों मेरस्मस एक ऐसा रोग है जो दोस्तों कार्बोहाइड्रेट की कमी से होता है, प्रोटीन की कमी से होता है और दोस्तों वसा की कमी से होता है। सबसे पहले जानते हैं दोस्तों कि भैया मेरस्मस रोग में होता क्या है, इसके लक्षण क्या क्या है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये रोग बच्चे में होता है जिसकी उम्र एक से दो साल हो। बात क्लियर है। इस रोगी को क्या होगा, इस रोगी के जो हाथ पैर है दोस्तों वो बिल्कुल पतले होंगे, पसलियां दिखाई देने लग जाएगी, दिखाई देगी। बात क्लियर है। इस रोगी का क्या होगा, हाथ पैर पतले होंगे, जो पसलियां होती है वो दिखाई देने लग जाती है। इसकी जो गर्दन होती है वो गर्दन दोस्तों बिल्कुल पतली होती है। बात क्लियर है। और नंबर चार पर बात करें दोस्तों तो इस रोगी का इस रोगी का शारीरिक व मानसिक रूप से परिवर्तन, मानसिक रूप से परिवर्तन रुक जाता है। आशा करता हूं दोस्तों मेरस्मस रोग आपको समझ में आ गया होगा। जो मेरस्मस रोग होता है ये कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा की कमी से होता है। दोस्तों ये रोग अधिकांश बच्चों में होता है जिनकी उम्र एक से दो वर्ष होती है। इस रोगी के दोस्तों हाथ पैर बिल्कुल पतले होंगे, पसलियां दिखाई देने लग जाएगी, गर्दन दोस्तों बिल्कुल पतली होगी और दोस्तों ऐसे रोगी का शारीरिक व मानसिक रूप से जो परिवर्तन है दोस्तों वो रुक जाएगा। और दोस्तों कार्बोहाइड्रेट की कमी से और क्या क्या होगा दोस्तों, इसकी जो कार्य करने की क्षमता है वो दोस्तों बिल्कुल घट जाएगी। इसकी जो कार्य करने की क्षमता है दोस्तों वो बिल्कुल घट जाएगी। इसका जो यकृत और जो नाड़ी है ये दोस्तों धीमी चलने लग जाएगी। ये सभी दोस्तों कार्बोहाइड्रेट की कमी से होने वाले क्या है, रोग है। अगर कार्बोहाइड्रेट की अधिकता हो जाए दोस्तों तो क्या होगा, कार्बोहाइड्रेट की अधिकता हो जाए दोस्तों तो क्या होगा। सबसे पहले हम बात करें दोस्तों तो जो वजन है आपका वो बढ़ेगा, वजन में वृद्धि होगी। दूसरे नंबर की बात करें दोस्तों तो आपका जो मोटापा है उस मोटापा में वृद्धि होगी, अर्थात हम कह सकते हैं कि भैया मोटापा भी बढ़ेगा। तो दोस्तों आशा करता हूं ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो दोस्तों लाइक कर देना वीडियो को, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर।
दोस्तों अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की। आइए देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर नौ क्या कहता है, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर नौ कहता है कि हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट से कितने प्रतिशत ऊर्जा का आयोजन होता है। कहने का मतलब यह है दोस्तों सीधी सीधी भाषा में कि कार्बोहाइड्रेट से हमें कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है, कितने प्रतिशत ऊर्जा प्राप्त होती है। ऑप्शन नंबर ए है पैंसठ प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी है दस से पंद्रह प्रतिशत, ऑप्शन नंबर सी है बीस से तीस प्रतिशत, ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों उपरोक्त सभी। तो भैया आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए पैंसठ प्रतिशत। दोस्तों कार्बोहाइड्रेट से हमें कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? तो दोस्तों लगभग में दोस्तों पैंसठ प्रतिशत ऊर्जा में कार्बोहाइड्रेट से प्राप्त होती है। अगर दोस्तों मैं प्रोटीन की बात करूं तो प्रोटीन से हमारे शरीर को दोस्तों दस से पंद्रह प्रतिशत ऊर्जा मिलती है। अगर दोस्तों मैं वसा की बात करूं तो भैया वसा से हमारे शरीर को लगभग बीस से तीस प्रतिशत ऊर्जा मिलती है। आशा करता हूं दोस्तों ये डाटा आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर दस की। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्वेश्चन नंबर दस कहता है दोस्तों कार्बोहाइड्रेट के पाचन में कौन सा एंजाइम सहायक होता है? Option number A ptyalin amylase enzyme, option number B lactase enzyme, option number C sucrase enzyme, option number D maltase enzyme. तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ई उपरोक्त सभी। कहने का मतलब दोस्तों ये सभी आपके राइट आंसर है। दोस्तों ये सभी कार्बोहाइड्रेट के पाचन में सहायक होते हैं। अब दोस्तों आपको सबसे पहले क्या ध्यान रखना है दोस्तों कि भैया टायलिन एमाइलेज एंजाइम कहाँ पाया जाता है? तो दोस्तों ये लार में पाया जाता है। पहली बात क्लियर आपको। दूसरी बात, लैक्टेज एंजाइम, सुक्रेज एंजाइम और जो माल्टेज एंजाइम है दोस्तों ये छोटी आंत में उपस्थित होते हैं। कहाँ उपस्थित होते हैं दोस्तों? छोटी आंत में उपस्थित होते हैं। अब जानेंगे दोस्तों कि कार्बोहाइड्रेट का पाचन किस तरीके से करते हैं। दोस्तों कार्बोहाइड्रेट का स्रोत है रोटी, चावल, आलू, हरी सब्जी और मक्का। इस तरह के दोस्तों बहुत सारे कार्बोहाइड्रेट के क्या है स्रोत है। आपको पता है इन सभी को हम स्टार्च के फॉर्म में खाते हैं। किस रूप में खाते हैं दोस्तों? स्टार्च की फॉर्म में खाते हैं। इस स्टार्च को दोस्तों जो टायलिन एंजाइम है, जो टायलिन एमाइलेज जो एंजाइम है दोस्तों किसमें तोड़ देगा? ये तोड़ देगा दोस्तों इसको, इसको माल्टोज शुगर में, माल्टोज शर्करा में। बात क्लियर है? मैंने क्या कहा दोस्तों, रोटी, आलू, मक्का, चावल, हरी सब्जी को हम स्टार्च के फॉर्म में खाते हैं। स्टार्च को दोस्तों टायलिन एमाइलेज एंजाइम जो कि लार में उपस्थित होता है, ये एंजाइम ये दोस्तों माल्टोज शर्करा में इसे तोड़ देगा। दोस्तों माल्टोज शर्करा उपस्थित होती है मूंगफली और बादाम में। बात क्लियर है? माल्टोज शर्करा किसमें उपस्थित होती है? मूंगफली और बादाम में। अब दोस्तों माल्टोज शर्करा को माल्टेज जो एंजाइम है जो कि दोस्तों छोटी आंत में पाया जाता है, माल्टेज एंजाइम ये किसमें पाया जाता है दोस्तों? ये पाया जाता है छोटी आंत में। किसमें तोड़ देगा दोस्तों? इसको ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज में तोड़ देगा, ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज में तोड़ देगा। फिर दोस्तों इस ग्लूकोज को ऑक्सीजन की उपस्थिति में तोड़ा जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड, जल और ऊर्जा का निर्माण किया जाता है। ये दिख नहीं रहा होगा, एक मिनट में आपको, अब आपको बहुत अच्छे से ये क्वेश्चन दिख गया होगा। ठीक उसी तरीके से दोस्तों जो लैक्टेज एंजाइम है, दोस्तों जो लैक्टेज एंजाइम है ये किस तरीके से कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है देख लीजिए। जो दूध होता है दोस्तों, इस दूध में लैक्टोज शर्करा पाई जाती है, लैक्टोज शर्करा पाई जाती है। बात क्लियर है? इस लैक्टोज शर्करा को दोस्तों जो लैक्टेज जो एंजाइम होता है, जो लैक्टेज एंजाइम होता है ये दोस्तों किस किसमें तोड़ देता है? ये दोस्तों ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज में तोड़ देता है, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज में तोड़ देता है। ठीक उसी तरीके से दोस्तों जो गुड़ होता है आपका, जो चीनी होती है, इस गुड़ और चीनी और शहद जो होता है इसमें दोस्तों सुक्रोज शर्करा पाई जाती है। कौन सी शर्करा पाई जाती है दोस्तों? सुक्रोज शर्करा पाई जाती है। इस सुक्रोज, इस सुक्रोज शर्करा को जो सुक्रेज एंजाइम होता है दोस्तों, जो सुक्रेज एंजाइम होता है, सुक्रेज जो एंजाइम होता है ये किस किसमें तोड़ता है दोस्तों? ये तोड़ता है भैया ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज में। किस किसमें तोड़ता है? ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज में तोड़ता है। दोस्तों इस तरीके से कार्बोहाइड्रेट का पाचन होता है। आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आ गई होगी। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और दोस्तों आज की इस वीडियो को हम यहीं तक ही रखते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, आपके छोटे भाई के लिए एक प्यारा सा कमेंट कर देना। चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आपके पास हमारी वीडियो का टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन पहुंच सके। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।